नमस्कार and welcome to all of you in Global Lookout. दोस्तों रिसेंटली एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ आई है। दरअसल कहा यह जा रहा है ना कि Republic Day जो आने वाला है यानी कि 26 जनवरी 2024 को, इसमें जो हमारे चीफ गेस्ट होंगे इस बार वो होंगे france के जो प्रेसिडेंट है इमैनुअल MACRON वो। इससे पहले अगर आप लोगों को नहीं पता तो मैं बता दूं, वैसे तो मैं ऑलरेडी अपनी एक वीडियो में बता चुका हूँ। India ने इन्वाइट किया था USA के जो प्रेसिडेंट है ना जो बाइडन, उनको, लेकिन किन्हीं वजह से इनने ये इनविटेशन जो है वो उसको एक्सेप्ट किया नहीं। और इन सब पूरी चीज़ों के बारे में हमें पता चला जब USA के एम्बेसडर हैं india में, उनने इसके बारे में पब्लिक किया कि india की तरफ से इस तरीके का इनविटेशन भेजा गया था, लेकिन USA के प्रेसिडेंट बिजी होने की वजह से ये जो इनविटेशन है इसे एक्सेप्ट नहीं कर पाए। और ये चीज़ देखो, एक आप लोग कह सकते हो कि एम्बेरसमेंट की तरह भी है, उसकी तरह भी लिया जा सकता है india के लिए, क्योंकि ये इस तरीके का मैसेज देता है कि USA के लिए ना india उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंट्री नहीं है, india से ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ काम है जहां पर USA के प्रेसिडेंट बिजी हैं। और ये ऐसे टाइम पे हो रहा है जब USA के जो प्रेसिडेंट है जो बाइडन, वो कहते हैं कि हमारी india के साथ जो रिलेशनशिप है वो most consequential in the world है। तो इससे आप लोग समझ पा रहे होंगे कि एक थोड़ा बहुत एम्बेरसमेंट की तरह भी इसको india के लिए लिया जा सकता है। उसके अलावा अगर मैं आप लोग को बताऊं ना तो india का प्लान था कि USA के प्रेसिडेंट को हम लोग बुलाएंगे, ये आएंगे india में 26 जनवरी को, और इसके साथ ही साथ जो Japan के प्राइम मिनिस्टर हैं, Australia के प्राइम मिनिस्टर हैं, इनको भी इनवाइट कर लिया जाएगा। और इन्हीं के साथ जो Quad मीटिंग होने वाली है 2024 में india में, जो Quad समिट india कंडक्ट करेगा 2024 में, उसको हम लोग कर लेंगे 27 जनवरी को। लेकिन और आप लोग कह सकते हो कि Japan के जो प्राइम मिनिस्टर हैं, Australia के जो प्राइम मिनिस्टर हैं, वो एक बार को तैयार भी थे कि ठीक है हम लोग आ जाएंगे। जबकि मैं आप लोग को बताऊं ना तो Australia का भी जो नेशनल डे है वो 26 जनवरी को ही होता है। इन दोनों ने अपनी पूरी तैयारी कर ली थी, इन दोनों ने कह दिया था कि ठीक है हम लोग आ जाएंगे, लेकिन इन दोनों की तरफ से थोड़ा आप लोग कह सकते हो कि इसके लिए एग्रीमेंट एग्री जो है वो भी हो गए थे ये, लेकिन USA के प्रेसिडेंट ने इसको मना कर दिया। और इसके बाद अब कहा यह जा रहा है कि Quad की जो भी जो समिट है ना वो अब टाली जाएगी, बाद में जाके Quad की जो समिट है वो होगी 2024 में india में। अब इसको आप लोग देखो, एक चीज़ यहाँ से ये भी समझ में आती है कि जो Quad है ना वो भी अब USA के लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। Quad आप लोग को नहीं पता तो मैं बता दूं, चार कंट्री का ग्रुप है, india, Australia और Japan है, फिर USA है। ये चारों कंट्री इंडो पैसिफिक में आप लोग कह सकते हो एक साथ मिलके आई हैं और free and open Indo Pacific की बात करती है। उस वो चीज़ इंश्योर करने के लिए इन लोग ने आपस में ये ग्रुप बनाया है। उसके अलावा अगर आप लोग देखो ना तो दुनिया भर के जो एक्सपर्ट्स है वो इस तरीके की बातें करते हैं। चाइना खुद इसलिए इस तरीके की बातें करता है कि ये जो Quad ग्रुप है ना ये हम बनाया है, हमारे अगेंस्ट में गया है। लेकिन अब USA के जो प्रेसिडेंट है वो इसमें जैसे कि हम लोग ने देखा नहीं आ रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। अब पार्टिसिपेट ना करने वाली बात नहीं है, मतलब उनकी वजह से ये डिले हो गया। तो इसको आप लोग ऐसा समझ सकते हो कि अब USA के लिए Quad भी उतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। और चाइना को काउंटर करने में आप लोग कह सकते हो कि यूएसए समझता है india उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है या फिर Quad ग्रुप जो है वो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इस तरीके के भी मैसेज इससे जा सकते हैं। अब कहने वाले बहुत लोग यहाँ पर ये कहेंगे कि एक बार से क्या होता है, इतनी कोई बड़ी बात नहीं है ये, इतनी कोई बड़ी बात नहीं है ये। तो इसमें मैं आप लोग को बता दूँ ना कि इस साल यानी 2023 का जो Quad का समिट था वो होना था Australia में और मई के महीने में ये होने वाला था, लेकिन अचानक से फिर यूएसए के जो प्रेसिडेंट है उनने कुछ ऐसे ही किया किया। उनने कहा कि नहीं, हम ये समिट जो है इसको अटेंड नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उस समय कहा जा रहा था कुछ फाइनेंशियल इशू जो है वो यूएसए में आ गया था। और फिर जी सेवन समिट जो है ना वो हो रहा था उसी टाइम पे Japan पे। तो जी सेवन समिट के लिए जब ये नेता लोग गए थे चारों कंट्रीज़ के, तो उसी के साइडलाइन पे जो Quad की जो समिट है वो भी कराई गई थी। तो आप लोग कह सकते हो कि पहले से भी इसको डाउन प्ले करने की कोशिश की जा रही है, इसको उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस जो है वो यूएसए की तरफ से नहीं दिया जा रहा है, इसलिए ऐसा कहा जा सकता है कि Quad को भी अब यूएसए उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं समझ रहा है। अब इन दोनों ही चीज़ में अगर आप लोग देखो ना तो एक तरह की बातें ये हो रही हैं कि यूएसए और india के रिलेशन में हाल में थोड़ा बहुत जो खटास है वो भी आ चुका है। ऑलरेडी आप हम लोग बहुत से मौके पे ऐसा देख रहे हैं कि india जो है वो यूएसए की जो आप लोग कह सकते हो सोच थी उसके अकॉर्डिंग नहीं चल रहा है। यूएसए चाहता था india जो है वो बाकी कंट्रीज़ की तरह बिल्कुल उसकी गुलाम की तरह एक्ट करना शुरू कर दे, बिल्कुल उसकी पपेट की तरह काम करना शुरू कर दे, लेकिन india ने अभी तक तो वैसा करने से साफ मना कर दिया। अपना आप लोग कह सकते हो कि जो डिसीजन है india ने फ्री होके वो आप लोग कह सकते हो कम्प्लीटली सोवरन सोवरेन होके लिया है। जैसे रशिया से ऑयल खरीदना हो गया या फिर बाकी भी इस तरीके के जो डिसीजन है ना india ने वो फ्रीली लिया है बिना किसी दबाव में आके। तो इस चीज़ से बहुत ज़्यादा अगर आप लोग देखो ना तो ये समझा जा सकता है कि यूएसए जो है वो फ्रस्ट्रेट हो गया और इसीलिए ये जो रिलेशनशिप है ना इसमें थोड़ा बहुत करवाहट जो है वो हाल में देखने को मिल रही है। और दूसरी तरफ अगर आप लोग देखो ना तो France के प्रेसिडेंट अगर आते हैं Republic Day parade पे, वैसे तो बहुत हद तक तय है इनका आना, तो France जो है ना वो सबसे ज़्यादा बार इन्वाइटेड कंट्री बन जाएगी Republic Day पे। अब तक आप लोग देख सकते हो यहाँ पर ये लिखा हुआ है कितनी बार France को जो है वो इनवाइट किया गया। टोटल छः बार France के जो प्रेसिडेंट है, जो भी वहाँ के लीडर है, उनको इनवाइट किया गया Republic Day parade पे। और France और यूएसए अगर आप लोग देखो ना तो ये आप लोग कह सकते हो एक बैलेंसिंग का काम कर सकता है india इन दोनों के साथ, क्योंकि France में अगर आप लोग देखो ना तो ऑलरेडी एंटी यूएसए सेंटिमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा है। बहुत ज़्यादा कहना ठीक नहीं होगा, लेकिन France में ऑलरेडी एक उतना पॉजिटिव France कभी भी नहीं हो सकता यूएसए के लिए, क्योंकि यूएसए हो गया, यूके हो गया, Australia हो गया और न्यूजीलैंड हो गया, कनाडा हो गया, ये सब जो कंट्री कंट्री है ना इसको कहा जाता है एंग्लो सैक्सन कंट्री। और इन कंट्रीज़ के को France आप लोग कह सकते हो अपना सबसे बड़ा एनिमी मानता है। France कहता है कि कम्युनिज्म के बाद दूसरा हम लोग का सबसे बड़ा एनिमी कोई है तो वो ये कंट्रीज़ है, ये ग्रुप है, आप लोग कह सकते हो एंग्लो सैक्सन ग्रुप जो है वो है। दरअसल आप लोग को पहले तो पता ही होगा कि यूके और France में बहुत ज़्यादा बीच में जब कॉलोनियलिज्म का टाइम था तो आपस में काफ़ी ज़्यादा लड़ाइयाँ हुई है। एक टाइम पे यही तो पावर थी पूरे वर्ल्ड में।
इन दोनों में आपस में काफ़ी ज़्यादा लड़ाई हुई थी एक टाइम पे अलग अलग कॉलोनीज़ के लिए, अपने अपने इंटरेस्ट के लिए। उसके अलावा अगर आप लोग देखो ना तो हम सब जानते हैं यूएसए जो है ना वो बेसिकली यूके के जो लोग हैं वही जाके वहाँ पर बसे, तो एक कनेक्शन है यूएसए और यूके में, आप लोग ऐसा कह सकते हो। और जैसा कि मैंने आप लोग को बताया, इसी वजह से यूएसए जो है ना वो भी एक एंग्लो सैक्सन कंट्रीज है। और france जो है वो अपनी अलग आइडेंटिटी आइडेंटिटी समझता है। वो france अपने आप को यूरोप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानता है और यूरोप में वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भी। एक तरीके से जैसे india पूरे एशिया का कल्चरल सेंटर है ना, वैसे france भी पूरे यूरोप का कल्चरल सेंटर है, आप लोग ऐसा कह सकते हो। तो france ऑलरेडी आप लोग देखो तो एक अच्छा अल्टरनेटिव दे सकता है यूएसए या फिर ये जो एंग्लो सैक्सन कंट्रीज है जो ऑलरेडी india के अगेंस्ट में इस समय जो खालिस्तान का इशू है उसको आप लोग कह सकते हो को एक वेपन की तरह इस्तेमाल कर रही है india पे दबाव बनाने के लिए, उसको बार बार उठा रही है। अभी हाल में आप लोग ने सुना होगा कि यूएसए की तरफ से इस तरीके के इल्ज़ाम लगे थे कि india ने एक खालिस्तानी टेररिस्ट जो है गुरपतवंत सिंह पन्नू जिसका नाम है, उसको मारने की कोशिश की गई की थी, जो कि एक यूएसए सिटीजन है। तो इस तरीके के काम जो है ना वो इन एंग्लो सैक्सन कंट्रीज से हो रही है। और france जैसा कि मैंने आप लोग को बताया ऑलरेडी बहुत ज़्यादा एंटी रहता है इस ग्रुप के। एक टर्म होता है, मैं यहाँ आप लोग को बता दूँ, एटलांटिसिज्म जिसे कहा जाता है। अटलांटिक ओशियन आप लोग को पता होगा, ये ओशियन है जो यूरोप और अमेरिका कॉन्टिनेंट जो है इसके बीच में है। और एटलांटिसिज्म जो टर्म है ना वो बेसिकली उसका मतलब ये है कि यूएसए जो है उससे यूरोपियन कंट्रीज़ की बहुत अच्छी आप लोग कह सकते हो बननी चाहिए, वो दोनों मिलके काम करें, इस तरीके का जो आ, मतलब है वो इस टर्म का है, आप लोग ऐसा कह सकते हो। पूरे जो अटलांटिक कंट्रीज है अटलांटिक ओशियन के आसपास, इनके बीच में अच्छी बॉन्डिंग हो, इस तरह की बात की जाती है। लेकिन france जो है ना वो इसके अगेंस्ट में रहता है। france और जर्मनी भी मैं यहाँ पर आप लोग को बताऊँ तो ये जो टर्म है इसको पसंद नहीं करता। ये जो थ्योरी है कि इन दोनों को मिल के काम करना चाहिए तभी ये लोग रूल कर पाएंगे इस वर्ल्ड पे, ये इस पर बिलीव नहीं करता है। हाल में ही आप लोगों को पता होगा कि france के जो प्रेसिडेंट है ना उनने ये कह भी दिया था कि यूरोप को अपना रास्ता देखना चाहिए, अपने इंटरेस्ट देखना चाहिए, ना कि ब्लाइंडली फॉलो करना चाहिए यूएसए को। तो इस तरीके के सेंटिमेंट जो है ना वो है france के अंदर। और france और यूएसए अक्सर कम्पीट भी करते हैं कि india को हथियार कौन बेचेगा, वर्ल्ड में हथियार कौन कौन बेचेगा। दो अलग कल्चर बन जाते हैं, एंग्लो सैक्सन अलग कल्चर है और france का जो कल्चर है ना वो अलग कल्चर है। तो एक तरीके का कॉम्पिटिशन है, आप लोग ऐसा कह सकते हो दोनों के बीच में। और ये जो हिस्ट्री की अगर हम लोग थोड़ा बात करें ना तो ये एंग्लो सैक्सन कंट्री आप लोग को बहुत से मुद्दों पे india के अगेंस्ट में मिलेगी। इनने बहुत बार आप लोग कह सकते हो india के अगेंस्ट में एक्शन भी लिया है। इवन कि आज भी जैसा कि मैंने आप लोग को बताया ये जो खालिस्तान का इशू है ये ये उठाती हैं। लेकिन france अगर आप लोग देखो ना तो बहुत से मुद्दों पे शुरू से जब से india आज़ाद हुआ है india को मदद ही की है france ने। तो इस तरीके की जो हिस्ट्री है वो भी है और france से काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट भी जुड़े हैं हम लोग के। और एक दबाव ना बने, एक जब एक ही ऑप्शन होगा ना india के पास कि हमारे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है, हमको यूएसए से बना के रखनी ही रखनी है, तो इसके बाद क्या होगा कि India डिपेंडेंट हो जाएगा। लेकिन India के पास France के होने की वजह से एक दूसरा ऑप्शन भी है कि ये, ये एंग्लो सैक्सन कंट्रीज जो है इनसे नहीं बनती तो हमारी France से बनती है। रशिया एक ऑप्शन था, लेकिन अभी बात आती है दूसरी चीज़ों पे, रशिया पे भी बहुत ज़्यादा डिपेंड होना, सिंगल एक कंट्री पे डिपेंड होना, ये अच्छी बात नहीं है। India ऑलरेडी आप लोगों को पता होगा कि रशिया पे अपनी जो वेपन की डिपेंडेंस है इसको कम कर भी रहा है। तो इसके लिए कर क्या रहा है कि एक तो खुद से सेल्फ मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, अपने आप डेवलप कर रहा है ऐसी टेक्नोलॉजी, ऐसे वेपन्स, और दूसरा जो कम्प्लीटली दूसरी कंट्री रशिया की जो राइवल कंट्री है यूएसए, उस पर ना डिपेंड होके France जैसी कंट्री हो गई और बाकी भी यूरोप की एक तो कंट्री होगी, इनसे भी डील कर रहा है, इनसे भी वेपन खरीद रहा है। अभी आप लोग को पता होगा Rafale India ने खरीदा भी है, जो कि हाल में ही जब prime minister Modi Bastille Day parade पे गए थे ना यूएसए में, तो उसमें ये जो हमारा Rafale था इसने आप लोग कह सकते हो प्रदर्शनी भी की थी। और इवन कि India के जो एयरफोर्स का कॉन्टीजेंट है वो भी आप लोग कह सकते हो वहाँ पर जो मार्च है वो किया था। तो कहने का मतलब है कि जो France है ना वो अच्छा अल्टरनेटिव और ज़्यादा ट्रस्टेबल पार्टनर बन सकता है India का यूएसए के कंपैरिजन में। ऑफ कोर्स किसी कंट्री से आप बिल्कुल काट के नहीं रह सकते, ऐसा नहीं कर सकते कि नहीं यूएसए से हम लोग को रिलेशन रखना ही नहीं है, हम सिर्फ France के साथ जाएंगे, ऐसा आप लोग नहीं कर सकते। लेकिन कहने का मतलब यह है कि सोनली यूएसए पे डिपेंड होना, यूएसए से बहुत अच्छे रिलेशन रख लेना, ये गलत है। और India ने यूएसए के प्रेसिडेंट के मना करने के बाद France के जो प्रेसिडेंट हैं इनको इनवाइट करके एक बहुत ही अच्छा आप लोग कह सकते हो मूव जो है वो चला है। तो ये था पूरा video guys, I hope video आपको अच्छा लगा होगा। इसे लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। That's all, have a nice day, take.